आप सभी लोगों का Sachchidanand learning channel में स्वागत है। आज chemistry में कौन से टॉपिक को हम पढ़ करके जाएं एग्जाम के लिए, कौन से एग्जाम में आ सकते हैं, UP board chemistry class twelfth का में इसमें क्या आएगा, आने की संभावना है, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, ये देखें। तो मेरा मानना है कि जो chemistry की बेसिक चीज़ें क्लास ट्वेल्थ का और क्वेश्चन तो आएंगे ही, ये जो क्वेश्चन हमने लिखा है ये बेसिक चीज़ है। यदि इतना आप इसको कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद और क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं तो आपका एक बेस तैयार हो जाएगा और इस आधार पे आप काफ़ी इतना अधिक विश्वास आएगा कि कोई भी क्वेश्चन हम समझते हैं कि अटेम्प्ट करेंगे, यदि एक क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पहले से पता है तब। तो इन क्वेश्चनों को chemistry का बेस मानकर चलें क्लास ट्वेल्थ का। कोलराउश का नियम अच्छे से याद करके जाएं। कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट का जो क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण, इसको देख लें। संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, बहुत बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन यूपी बोर्ड में। लक्षण उसका बताइए। और कभी-कभी डी ब्लॉक के तत्व किसे कहते हैं ऐसे पूछ देता है। और आवर्त सारणी में स्थिति, प्रथम कोटि की अभिक्रिया किसे कहते हैं, उस पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ रहा है। लिगेंड क्या है उसका वर्गीकरण करिए। राउल्ट का नियम क्या है, नर्स्ट इक्वेशन क्या है, सैंडमेयर अभिक्रिया देख लीजिए, कोल्बे अभिक्रिया, राइमर टीमन अभिक्रिया, वुर्ट्ज अभिक्रिया, वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया, ल्यूकास टेस्ट, टॉलेन टेस्ट, कैनिजारो अभिक्रिया, इसको देख कर चलें। संभवतः देख चुके होंगे। अर्ध आयु किसे कहते हैं और इस पर अर्ध आयु पर आधारित एक क्वेश्चन आएगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा। एल्कोहल क्या है, एल्कोहलों का वर्गीकरण करेंगे। एल्कोहल का एक दो विधि याद कर लीजिए निर्माण का, फिर अभिक्रिया की आणविकता और कोटि में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है। एल्डोल संघनन, कोल्बे वैद्युत अपघटन, रोजनमुंड अभिक्रिया, परासरण दाब क्या है, परासरण दाब पर तो एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आएगा। और उपसहसंयोजक यौगिकों के वर्नर का क्या सिद्धांत है, क्लीमेंसन अपचयन अभिक्रिया, वुल्फ केसनर अपचयन अभिक्रिया, हेल-वोल्हार्ड जेलेंस्की अभिक्रिया, ये अभिक्रिया आप देख करके जाएं। को मैं chemistry का बेसिक मानता हूँ, ये तैयार होना चाहिए आपका। हिमांक में अवनमन से क्या समझते हैं उस पर आंकिक क्वेश्चन आएगा। एल्कोहल, एल्डिहाइड, एमीन का वर्गीकरण, एमीन का निर्माण, एल्कोहल, एल्डिहाइड और एमीन के निर्माण की विधियां याद कर लीजिए कम से कम दो या तीन इक्वेशन के साथ। विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया, वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया क्या है। इसके बाद जो क्लोरोबेंजीन और बेंजीन की सहायता से उसमें जो नाइट्रीकरण है, हैलोजनीकरण है, सल्फोनीकरण है, इसको देख लीजिए इक्वेशन के साथ ही साथ। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया क्या है, एल्डोल संघनन किसे कहते हैं, शून्य कोटि की अभिक्रिया किसे कहते हैं, शून्य कोटि पर तो न्यूमेरिकल भी आएगा। क्रोमाइट से पोटेशियम डाइक्रोमेट बनाने का रासायनिक समीकरण को देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आईपीएससी नामनक्लेचर में कुछ आईपीएससी इंपॉर्टेंट नामनक्लेचर देख लें जो कि आपके उपसंयोजक यौगिक वाले चैप्टर में है अच्छे से। फिनाल की प्रकृति कैसी होती है, फिनाल की प्रकृति अम्लीय क्यों होती है और कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण कैसे करते हैं, रासायनिक समीकरण सहित आपको कंप्लीट करना है। एमीन का वर्गीकरण कीजिए one degree, two degree, three degree में। ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाना आपको आना होगा क्योंकि एग्जाम में आ सकता है। एमिनो अम्ल एवं प्रोटीन किसे कहते हैं, उसका जो रासायनिक समीकरण है देख करके जाइए। न्यूक्लिक अम्ल क्या है, डीएनए का स्ट्रक्चर बताइए। और ईंधन सेल और संक्षारण के विषय में कंप्लीट करके जाएं। लेंथेनाइड आकुंचन किसे कहते हैं, मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, सीसा संचायक सेल और साथ ही उसमें जो प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल के बारे में जिक्र किया गया है उसको भी देख लें। पोटेशियम डाइक्रोमेट एवं पोटेशियम परमैंगनेट का विरचन, उसका निर्माण और रासायनिक समीकरण देख करके जाएं। So thanks.